नमस्कार दोस्तो रिव्यू सपोर्ट यूटूब चैनल में आपका स्वागत है इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ प्रेग्नेंसी के दोरान गर्वती महिला को कितना नारियल पानी पीना चाहिए और कब पीना चाहिए जिससे वो और उनकी गर्वाबस्था विल्कुल स्वास्त और सुरक्षित रह सके इसके साथ यह भी बताऊंगा आज के इस वीडियो में कि गर्वती महिला अगर प्रेग्नेंसी के दोरान नारियल पानी पीती है तो इससे उनको प्रेग्नेंसी के दोरान आने वाली कौन सी तकलिफ है दूर होती है प्रेग्नेंसी के दवरान गर्वती महिला के सरीर में हो रहे हार्मोनल चेंजिंग की वज़ा से उनको कई सारी परेसानिया आती है लेकिन इन सारी परेसानियों से बचने के लिए आप अपने खान पान पर विसेज ध्यान दे एसे में अगर गर्वती महिला रोजाना नारियल पानी पीती है तो इससे उनके सरीर में काफी सारे फाईदे होते हैं तो आईए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको सबसे पहले बताते हैं प्रेगिनेंसी के दवरान एक दिन में गर्वती महिला को कितना नारीयल पानी पीना चाहिए तो आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता दू गर्बती महिला को एक दिन में एक गलास नारियल पानी पीना चाहिए गर्बती महिला एक ग्लास पानी पीती है तो इससे उनको morning sickness की समस्या कम होती है लगभग गर्बती महिला को pregnancy के दौरान morning sickness की समस्या जी मचलाना, उल्टी, ठकान ये सारी दिक्कतों का सामना करते हुए उनकी pregnancy व्यतीत होती है ऐसे में अगर गर्बती महिला रोजाना एक ग्लास नारियल पानी पीती है तो इससे इन सारी समस्याओं को कम करने में काफी ज़्यादा पहुचाता है यह नारियल पानी इसके साथ ही नारियल पानी में एंटी ओक्सिडेन, ओमेगा थ्री, फैटी एसीड, विटामीन, कैलरी, भरपूर मातरा में पाये जाता है जो गर्बती महिला के लिए काफी ज़्यादा जरूरी होता है आपको मैं बता दू अगर आप भी चाहती है कि आपके आने वाला बच्चा काफी गोरा और सुन्दर पैदा ले तो इसके लिए भी आप नारियल पानी जरूर पिए हलाकि य अगर आप नारियल पानी पीती है तो इससे आपके बच्चे का रंग में निखार जरूर आता है तो आप नारियल पानी प्रेगनेंसी में जरूर पिए आईए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं गर्बती महिला को प्रेगनेंसी में कौन से नारियल पा उसी वक्त उसका पानी पी ले चाहे वो कचा हो या पका नारियल हो आपको पका नारियल का पानी भूल कर भी नहीं पीना चाहिए लेकिन कच्छे नारियल का पानी आपको उस नारियल को काटते वक्त ही उसका पानी पी लेना चाहिए उसको इस्टोर करके बिल्कुल भी रखन नहीं चाहिए इस्टोर करके रखने के बाद अगर आप नारियल पानी पीती है तो इससे आपको कई सारे नुकसान भी हो सकते है तो आप इन सारी बातों का ध्यान रखते हुए प्रेगनेंसी के दौरान रोजाना एक ग्लास नारियल पानी जरूर पिये इससे आपके सरीर में धेरो तरीके के फाइदे होते है तो यहीं सब थी आज की इस वीडियो की इन्फोर्मेशन अगर आपको इस वीडियो से जुरी मन में कोई सवाल या सुझाब आ रहे हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकती है अगर आपको आज का यह वीडियो अच्छा लगा हो त तो इस वीडियो को लाइक और सेयर चरूर करें